बहुत बहुत स्वागत है आप सब लोगों का astro Tak चैनल में। मैं हूँ प्रीतिका मजूमदार और आज मैं बताने वाली हूँ कैसे धन हानि से आप लोग बच सकता है। तो आज जो उपाय मैं आप सब लोगों के सामने बताऊंगी ये है बंगाल की बहुत अच्छा और मतलब सब बंगाल के लोग इस उपाय को बहुत हर घर में करते हैं ये उपाय और बहुत अच्छा मानते हैं। इस उपाय को करने से आ, सब लोग जो हैं बंगाल की अपने धन हानि से बचते हैं। तो ये उपाय आज सब लोगों के सामने मैं साझा करती हूँ। तो ये उपाय ऐसा है, जानिए धन की बर्बादी को रोकने की आसान उपाय। धन की चाह हर व्यक्ति को रहती है। इस दुनिया में धन के बिना इंसान जीवित नहीं रह सकता। जब हमारी ज़िंदगी में धन इतना महत्वपूर्ण स्थान रखता है तो इसकी फिजूल खर्ची खर्ची से बचने के लिए आप इन उपायों को आजमा सकते हैं। धन प्राप्ति के शुभकारी उपाय क्या है ये आज मैं आपको अभी बताने वाली हूँ। सुख समृद्धि एवं उन्नति के लिए किसी भी माह के पहले गुरुवार के दिन कच्चे सूत को आप लीजिए। कच्चे सूत को केसर में रंग दीजिए, मतलब केसर को आप पानी में थोड़े देर पाँच दस मिनट भिगो के रखिए। जैसे केसर ने रंग छोड़ना शुरू कर दिया उसमें कच्चे सूत को डुबो के रखिएगा और जो पूरे जो कच्चे सूत रंग जाएगा तो आप क्या करेंगे, उस सूत को लेकर आप बाहरी घर की बाहरी वाली जो आपके डोर है जिससे एंट्री करते हैं उस घर के डोर पे आप इस केसर के रंगा हुआ कच्चा सूत को आप बांध दीजिएगा। तो और एक पात्र में जल लेकर उसमें थोड़ा सा पुष्प, कुमकुम एवं चावल डालकर बरगद की जड़ में डाल दे और घर में सुख समृद्धि का मतलब बास आपका होगी। अब जिस दिन ये वाला काम आप करेंगे, ये वाला टोटका आप करने करेंगे, कच्चे सूत लेकर केसर से रंग के घर की डोर पे आप बांध देंगे, उसी समय जो पानी में कुमकुम और चावल और पुष्प रख कर बरगद की जड़ में ये आप डाल के बरगद की पेड़ को नमस्कार करके घर आ जाइए। तो इसके अलावा सात घर आने के बाद एक स्फटिक की श्री यंत्र आप रखिए जिसको आप विधिवत पूजा कर लीजिए। पूजा करने के बाद उसको लाल कपड़ों में लपेट के अपने जो जहाँ पे आप अमाउंट पैसा जो आप रखते हैं उस जगह पे, जो अलमारी के अंदर जिस खाने में आप रखते हैं, वहाँ आपने जो श्री यंत्र को विधिवत पूजा किया, उसको उसको श्री यंत्र को लाल कपड़ों में लपेट के आपके जहाँ पे पैसा रखते हैं आपके उस जगह पे उसको रख देना चाहिए। इससे क्या होगा, धन अगर बर्बादी आपका ज़्यादा हो रहा है उससे क्या होगा, रुक जाएगा। धन धन बर्बादी के रोकने के लिए एक और उपाय आपको बताऊंगी। अगर किसी के पति बहुत ज़्यादा दारू पीते हैं, उससे क्या होता, मदिरा पीने पीने से घर की धन हानि होती है। इससे बचने की क्या उपाय हो सकते हैं? क्या करेंगे, किसी आ, एक शनिवार लीजिए, उस दिन अपने पति के ऊपर से एक छोटा सा मदिरा की बोतल जो है उसको 21 बार आप बार के एंटी क्लॉकवाइज आप बार लीजिए, घुमा के ऐसे 21 बार आप उनके माथे से ऐसे घुमा लीजिए, 21 बार उतार के भैरव जी के मंदिर मंदिर जाइए और भैरव जी के ऊपर ये सारे जो मदिरा है ये उनके ऊपर डाल दीजिए। इसके उसके बाद अगले दिन जो इतवार है, इतवार के दिन आप क्या करेंगे, इतवार के दिन एक बोतल और लीजिए और एक दारू की बोतल जो मदिरा है उसकी बोतल आप लेके फिर से पति के ऊपर से 21 बार उतार के एंटी क्लॉकवाइज उतार के जो पीपल वृक्ष है उसके जड़ में रख कर नमस्कार करके अपने जो मन की इच्छा है वो बोलकर घर आ जाइए। पर याद रखें, ये काम जब जब आप दो दिन करेंगे, शनिवार और इतवार, तभी करें जब आपकी हस्बैंड सोए हुए हो, ताकि उनको इस चीज़ का भनक भी ना हो कि आप उनके ऊपर से कोई आ, उनको शराब पीने के लिए कोई टोटका आप कर रहे हैं। इस चीज़ को बहुत ज़्यादा ध्यान से आपको करना पड़ेगा। आप देखेंगे इस उपाय से पति के पीने की लत छूट जाएगी और घर घर के जो धन बर्बाद होते हो इतने सालों मतलब इतने दिनों से किसी के घर में अगर बर्बादी हो रही है धन का, वो भी बच जाएगा, धन हानि से मुक्ति आपको हो जाएगा। इसके अलावा एक उपाय और भी है, यदि आपको बार बार धन हानि हो रही है तो गुरुवार को घर के मुख्य डोर पे जहाँ पे एंट्री आप करते हैं, तो गुरुवार के दिन नहा धोकर आके शुद्ध कपड़े पहनकर गुलाल छिड़क कर सुबह आपको उस जगह पे जहाँ जो मेन एंट्री है वहाँ पे गुलाल छिड़क कर घी की एक दिया आप रखिए और उस घी के दिया की दो मुख वाला जो घी का दिया होना चाहिए। और जैसे घी की दिया जलना समाप्त हो जाएगा तब आप प्रार्थना कीजिए माँ लक्ष्मी की, मेरे घर पे कभी भी धन हानि ना हो। और दीपक जब बुझ जाएगा पूरी तरह, उस दीपक को लेके कोई भी जल हो वहाँ पे प्रवाहित करके घर आ जाइएगा, नमस्कार करके। जो दीपक है जल पे आप प्रवाहित करते समय नमस्कार करें और लक्ष्मी जी को फिर से आप उनको नमस्कार करके मनी मन में बोलिए कि मेरे घर की धन हानि कभी ना हो करके आप फिर पीछे मुड़ के नहीं देखना, घर में आ जाइए। इससे भी आपका धन हानि रुक जाएगा। तो ये तो आपने जान लिया धन हानि के रूप के कैसे क्या क्या उपाय आपको करना चाहिए, कैसे आप धन हानि को रोक सकते हैं। ऐसे ही आप लोगों के सामने आप लोगों की फ़ायदा के लिए और आप लोगों की आप लोगों की अच्छाई के लिए मैं छोटे छोटे टोटका उपाय और पूजा पाठ साधना काला जादू लेके आप लोगों के सामने हाजिर हो जाऊंगी। जब तक मुझे इजाज़त दीजिए, सब्सक्राइब कीजिए astro tak चैनल को। नमस्कार।